नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका हमारे चैनल last exam Tricks पे, जिस पर आपको एकदम स्ट्रिक्ट जानकारी सबसे पहले दी जाती है। तो देखिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये वीडियो देखने के बाद आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है, ये सारे डाउट आपके इसमें क्लियर कर दिए जाएंगे। इसमें हम देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि रिजल्ट आपका आ चुका है, लेकिन कुछ भाइयों का नहीं देखा गया है। साइट अभी एकदम सही तरीके से काम कर रही है, तो आप अपना रिजल्ट है वो रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और जो कैप्चा कोड लगा के आराम से देख सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब कुछ स्टूडेंट के ये दिक्कत आ रही है कि भी उनका जो इनवैलिड सब्जेक्ट यहाँ पे दिखा रहा है। देखिए मैं दिखाता हूँ कैसे दिखाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो असिस्टेंट टीचर और ये जूनियर एडेड शिक्षक भर्ती। इसमें क्या है कि 15 नवंबर को आपका रिजल्ट जारी किया गया और ये सिस्टम दिखा रहा है कुछ दोस्तों का, ये, ये मतलब इनवैलिड सब्जेक्ट दिखा रहा है। तो ये क्या सिस्टम है, तो ये देखिए मैं बताता हूँ आपको। ये आपने जब गोले लगाए थे, जब गोले भरे थे आपने सब्जेक्ट के, तब आपने दो भर दिए होंगे, वो दिक्कत यहाँ पे आ रखी है। आपके बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनकी ये रिजल्ट में गड़बड़ी देखने को मिली है, बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके गड़बड़ी ये देखने को मिली है। अच्छा, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनका स्कोर कार्ड में जो नंबर दिखा रहे हैं, लेकिन जो उन्होंने अपने जो अब उनकी आंसर की फाइनल आंसर की आपकी रिलीज़ की गई थी उसमें जो नंबर दिखा रहे थे और अब जो स्कोर कार्ड में उनके नंबर दिखा रहे हैं वो मैच नहीं कर रहे। ये तो या तो हो सकता है उन्होंने जब आंसर की मिलाई हो तब उनसे गड़बड़ हुई हो, वही मतलब सही तरीके से उन्होंने आंसर की नहीं मिलाई हो, या फिर शायद ये टेक्निकल इशू तो नहीं होना चाहिए, कुछ मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि भी आपके सही और इन्होंने गलत कर दिए हों और आपके नंबर कम दिए हों, ऐसा तो नहीं हो सकता। शायद आपने जो आंसर की मिलाई थी उसमें ही कुछ ना कुछ दिक्कत है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि भी आपकी मेरिट लिस्ट है वो कब तक जारी की जाएगी, आगे क्या प्रोसेस है वो रहने वाली है।
कोई डाउट हो या कोई कंसेप्ट ना समझ में आए, बोर्ड हो या जेईई नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो, उसका सॉल्यूशन है Filo ऐप। अपने डाउट को किसी भी टाइम क्लियर करें इन these three easy step. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें। अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें। अपने क्वेश्चन का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट कर लें और Filo आपको 60 सेकंड में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा। So guys it's simple, have any question then ask Filo. इस ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर लें।
तो अब आपका क्या है, स्कोर कार्ड जारी कर दिया गया है। स्कोर कार्ड जारी करने के बाद देखिए कट ऑफ भी आपको बताई जाएगी। स्कोर कार्ड आपका जारी कर दिया गया है। अब आपके क्या है, मेरिट लिस्ट आनी बाकी है। मेरिट लिस्ट है वो आपकी दो आएंगी भाई। दो क्यों आएंगी, देखिए पहले आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, जिसमें कुछ ऐसे भी कैंडिडेट हैं जिन्होंने दूसरी नौकरी पकड़ ली होगी तो वो यहाँ पे अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो नहीं करवा पाएँगे, क्योंकि वो दूसरी जॉब है वो ले चुके हैं। तो वो वहाँ पे नहीं जाएँगे तो फिर जो आप समझ सकते हो कि जो पद हैं वो तो खाली नहीं रखे जा सकते। तो अब फिर क्या होगा कि दूसरी मेरिट लिस्ट है वो जारी की जाएगी और सभी पद हैं वो भर लिए जाएँगे। तो क्या पद भी बढ़ाए जाएँगे? कुछ पद बढ़ाने के लिए देखो डिमांड उठ रही है, लेकिन पद हो सकता है चुनावी टाइम है तो कोई चुनावी स्टंट लिया जा सकता है और पद भी बढ़ाए जा सकते हैं। अभी जो 1504 पद हैं तो चुनावी स्टंट लेके हो सकता है इनको 3000 भी कर दिया जाए, तो ये मतलब मुमकिन है अब, क्योंकि अभी चुनावी टाइम है तो ठीक है, तो मतलब पद भी बढ़ाए जा सकते हैं। आपकी मेरिट लिस्ट है वो दो जारी की जाएँगी और ये कब तक जारी की जाएँगी? ये नवंबर के लास्ट वीक तक, नवंबर के लास्ट वीक तक आपका जो मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी जाएगी भाई, ठीक है। ज़्यादा टाइम आपका नहीं लिया जाएगा, नवंबर लास्ट वीक तक आपकी मेरिट लिस्ट है वो जारी कर दी जाएगी। फिर अगर हम बात करें कि भाई कितना यहाँ पे कट ऑफ है वो क्या जा सकती है, तो वो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। यहाँ पे आप देख सकते हो कार्यालय सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी उत्तर प्रदेश। कल जब आपका रिजल्ट रिलीज किया गया था उस टाइम ये एक प्रेस नोट यहाँ प्रेस नोट यहाँ पे जारी किया गया था, जिसमें क्या बता रखा है, मेन चीज़ आपके काम की है वही मैं आपको दिखाता हूँ, ज़्यादा आपका टाइम खराब नहीं किया जाएगा। सहायक अध्यापक के यहाँ पे आप सभी को पता होना चाहिए तीन लाख पैंतीस हज़ार चार सौ इक्यानवे जो कैंडिडेट है जिन्होंने फॉर्म फिल किया था, दो लाख इकहत्तर हज़ार हैं जो अटेंडेंस रही थी, और फिर पैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन हैं जो पास हुए हैं। जो एग्जाम में पास हुए हैं वो केवल और केवल पैंतालीस हज़ार दो सौ सत्तावन कैंडिडेट हैं। ऐसा ही कुछ यहाँ पे है। प्रधानाध्यापक में जो उन्नीस हज़ार पाँच सौ उनसठ थे और फिर चौदह हज़ार ने पेपर दिया था और पंद्रह हज़ार ने, और फिर सत्रह सौ बाईस हैं वो पास हुए हैं। पास इसमें इतने हुए हैं, तो इसकी पोस्टें भी ठीक हैं जो अध्यापक वाली है, प्रधानाध्यापक वाली हैं। तो आप इसमें ये मान के चलो कि भाई आराम से सिलेक्शन, जिनका थोड़ा सा भी अच्छा मतलब एग्जाम गया है तो उनका आराम से सिलेक्शन है वो हो जाएगा। लगभग मतलब आप ये मानो कि पाँच जो सीटें हैं उन पे एक कैंडिडेट को लेना है, मतलब पाँच, एक सीट के लिए पाँच बंदे प्रधानाध्यापक के लिए लड़ रहे हैं। और अगर हम इसकी बात करें सहायक अध्यापक की, पैंतालीस हज़ार जो मतलब पास हुए हैं और टोटल 1504 पोस्टें हैं आपकी, तो आप ये मान के चल सकते हो कि भी हाँ तीस, तीस कैंडिडेट हैं वो एक सीट पे लड़ रहे हैं, ठीक है। तो कितनी कट ऑफ जा सकती है उसको लेके अब हम अगर चर्चा करें तो वो देखिए आपको मैं बता देता हूँ।
देखिए आपके सब्जेक्ट वाइज अगर हम बात करें 1504 पोस्टें हैं आपकी। सब्जेक्ट वाइज तो अभी तक मतलब ये बताया नहीं गया कि भी कितने, कौन से सब्जेक्ट की सीटिंग कितनी है, अभी तक टोटल ही बताई गई है। कुछ यहाँ पे आपको ये देखने को मिल रहा होगा कि भी जो कट ऑफ आपकी जारी की जाएगी वो 1504 पोस्टों पे ही की जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। इन सीटों को जब जैसे ही आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी उससे पहले आपकी जो सीटें हैं वो निर्धारित की जाएंगी कि भाई आपकी इंग्लिश की कितनी है, हिंदी की कितनी है, एसएसटी की कितनी है, संस्कृत की कितनी है या फिर मैथ साइंस की कितनी है, तो वो सब निर्धारित करके फिर आपकी मेरिट सूची जारी की जाएगी। अलग-अलग सभी की की जाएगी। ऐसा नहीं है कि 1504 पोस्टों पे आपका जो मेरिट लिस्ट है वो जारी मतलब कट ऑफ जारी कर दी जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि कुछ सब्जेक्ट हैं जो हार्ड हैं, कुछ हैं जो मतलब सही हैं जिनका आराम से कट ऑफ ज़्यादा जा सकती है। तो देखिए अगर हम बात करें तो देखिए भाई 1504 पोस्टें हैं टोटल। आप ये मानो कि पैंतालीस हज़ार को पास किया गया है। पैंतालीस हज़ार में आप ये इतना तो मान सकते हो कि दस हज़ार वो बंदे हैं जो मतलब जो पीजीटी टीजीटी का जो रिजल्ट आपका आया था उसमें सेलेक्टेड बंदे हैं। हो सकता है क्योंकि जो टॉपर्स बंदे थे वो इनमें सेलेक्ट हो गए और यहाँ पे भी उनकी अच्छी मतलब नंबर हैं वो आ रहे हैं, तो इतना मान सकते हैं। देखो कंफर्म नहीं है कि दस हज़ार हैं, हो सकता है पाँच हज़ार भी हों, लेकिन हम दस हज़ार तो मान ही लेते हैं। तो अगर हम बात करें फिर बचते हैं पीछे पैंतीस हज़ार, तो फिर उस हिसाब से कट ऑफ है वो बहुत ही मतलब इतनी नहीं जाएगी जितना पहले आपको बताया जा रहा था। तो कट ऑफ की अगर हम बात करें तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें हिंदी की, तो हिंदी की थोड़ी सी कट ऑफ है वो हाई जा सकती है, क्योंकि हिंदी में कैंडिडेट ज़्यादा हैं। पैंतालीस हज़ार में आप ये मान के चलो कि दस हज़ार के आसपास तो हिंदी के ही मिलेंगे आपको, ठीक है। तो इसमें थोड़ी सी हाई जा सकती है। अगर हम बात करें तो हिंदी में पिचहत्तर, जनरल की अगर हम बात करें, जनरल में पिचहत्तर जिसके हैं वो आसानी से उसका सिलेक्शन टीचर में हो जाएगा, पिचहत्तर वालों का जनरल वाल। और अगर हम बात करें ओबीसी की, तो ओबीसी में तिहत्तर तक जिसके हैं, ओबीसी में तिहत्तर हैं, उसका सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। फिर अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की, ठीक है, ईडब्ल्यूएस वालों का इससे भी कम रहने वाली है, इकहत्तर रहे, इकहत्तर तक जाएगी। और एससी की अगर हम बात करें तो सत्तर आप मान सकते हो कि सत्तर में सत्तर जिसके हिंदी में बन रहे हैं ईडब्ल्यूएस एस ए में, वो आराम से सिलेक्टेड है। और अगर हम बात करें एसटी की, तो एसटी की आप ये मान के चल सकते हो कि अड़सठ तक सिलेक्शन आराम से हो जाएगा। अड़सठ गुणांक जिसके बन रहे हैं वो आराम से सिलेक्टेड है। सबसे ज़्यादा कट ऑफ जाएगी वो हिंदी की ही जाने वाली है। फिर अगर हम बात करें इससे थोड़ी सी कम रहेगी वो रहेगी एसएसटी की।
एसएसटी की भी लगभग आप इतनी मान सकते हो कि तिहत्तर जिसके यूआर में है वो सेलेक्ट है, ठीक है, बहत्तर ओबीसी में। तो ये तो हो गई एसएसटी की। और सबसे जो कम रहने वाली है वो रहेगी मैथ और साइंस की। मैथ साइंस और इंग्लिश की लगभग सेम ही रहने वाली है इनकी। और इनमें अगर किसी के आप ये मानो कि जनरल में यूआर में यूआर में इकहत्तर तक है वो सेलेक्ट है, यूआर में इकहत्तर तक है वो सेलेक्ट है आराम से। और दूसरे जो कैटेगरी है वो आराम से एक या दो परसेंट मतलब नीचे कर सकते हो आप कि भाई अगर किसी के सत्तर हैं ओबीसी में तो वो सेलेक्ट है। और ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करें तो उनहत्तर तक, एससी की अगर हम बात करें तो अड़सठ तक, तो ये सेलेक्टेड बंदे हैं। और इसके अलावा अगर हम बात करें संस्कृत की, संस्कृत की भी जो मेरिट है वो थोड़ी दूसरे सब्जेक्ट की तुलना में मतलब मीडियम साइज़ की रहने वाली है, ठीक है। तो इसमें अगर किसी के आप ये मानो कि इकहत्तर तक हैं, इकहत्तर किसी के हैं तो वो आराम से सेलेक्ट है। इकहत्तर यूआर में, यूआर में किसी के इकहत्तर हैं तो आराम से सेलेक्टेड है। और बाकी आपकी कट ऑफ है वो जारी कर दी जाएगी जब आपकी मेरिट लिस्ट जारी होगी, पता चल जाएगा। बाकी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, कट ऑफ का किसी को पता नहीं होता, एक अनुमानित है वही बताई जाती है, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का, मौज लो और रोज लो भाई।